SSC MTS भर्ती 2021। नमस्कार दोस्तों, एसएससी एमटीएस की एक बड़ी भर्ती आपके लिए आई है। बिल्कुल 2021 की काफ़ी बड़ी वैकेंसी आप इसे मान सकते हो। दसवीं पास वाले सभी अभ्यर्थी, मतलब आप कोई से भी राज्य से बिलोंग करते हो, आप इस भर्ती के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। चाहे आप मेल कैंडिडेट हो या फिर फीमेल कैंडिडेट, दोनों के लिए बड़ा व अच्छा व सुनहरा मौका आपको मिलने जा रहा है। दसवीं पास वाले यहाँ पर एसएससी की तरफ से एमटीएस के पदों पर दस हज़ार पदों का एक बड़ा रिक्रूटमेंट निकाला जा रहा है। दोस्तों, इसको लेकर संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में डिटेल से बताने वाले हैं कि इसमें का ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कब से शुरू होगा, लास्ट डेट कब है, एज क्राइटेरिया क्या रहने वाला है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, कहां कहां पर आपको जॉब मिलेगी, क्या काम करना होता है, इसको लेकर पूरे के पूरे डाउट्स दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद में आपके क्लियर होने वाले। वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित रहने वाला। आप वीडियो के अंत तक आप जरूर बने रहिएगा, साथ में वीडियो को लाइक कर दे और चैनल पे अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको आगे आने वाली एसएससी के हर प्रकार के रिक्रूटमेंट की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचते रहे। दोस्तों चैनल को पर पहली बार आए तो चैनल आप जरूर सब्सक्राइब कर ले, साथ में वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कर दे अपने दोस्तों के पास में ताकि महत्वपूर्ण अपडेट अपने दोस्तों तक भी पहुंच जाए। तो चलो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं वैकेंसी के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ऑनलाइन डेट बता देता हूं। बिल्कुल दो फरवरी से ऑनलाइन फॉर्म आपके शुरू हो जाएंगे। बिल्कुल यहाँ बिल्कुल यहाँ पर आप देख सकते हो एमटीएस और कांस्टेबल जीडी के जीडी के पदों पर यहाँ पर हजारों की संख्या में एक बड़ा रिक्रूटमेंट निकाला जा रहा है, जिसमें दस हजार पदों पर आपके वैकेंसी होगी, वो होगी आपके एमटीएस के पदों पर, जबकि बाकी के पचास हजार की जो वैकेंसी आपके आने वाली है, जिसका पच्चीस मार्च से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू होगा, वो एसएससी जीडी कांस्टेबल भर्ती दो हज़ार इक्कीस के रूप में आने वाले। सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, कर्मचारी चयन आयोग अगले महीने मतलब फरवरी एवं मार्च में दो बड़ी भर्ती परीक्षाओं के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू करेगा। बिल्कुल आयोग फरवरी की शुरुआत में मल्टीटास्किंग स्टाफ एमटीएस के लगभग 8000 पदों और 25 मार्च को केंद्रीय सुरक्षा बल के लिए कांस्टेबल जीडी के यहां पर सुरक्षा बलों की वैकेंसी 40 से 50 हजार पदों पर भर्ती की घोषणा कर रहा है। कर्मचारी चयन आयोग की ओर से जारी वार्षिक कैलेंडर में एसएससी की इन दो बड़ी परीक्षाओं की घोषणा की गई है। कोरोना संकट के कारण परीक्षाओं का कार्यक्रम बदल जाने के बाद 2020 की दो बड़ी परीक्षाओं के लिए आवेदन 2021 में मांगा जा रहा है। बिल्कुल दोस्तों, वार्षिक कैलेंडर के हिसाब से एसएससी की ओर से मल्टीटास्किंग स्टाफ एमटीएस 2020 के लिए 2 फरवरी 2021 21 से लेकर 18 मार्च 2021 के बीच आवेदन लिया जाएगा। वही आयोग की ओर से एमटीएस के लिए पहले चरण की कंप्यूटर आधारित परीक्षा 1 से लेकर 20 जुलाई के बीच में होगी। इसके साथ ही जो केंद्रीय सुरक्षा बल एम है उनकी जो 25 मार्च से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू होने वाला है और 10 मई तक इसका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन लोग कर पाएंगे और 25 अगस्त को एग्जाम होगा। बिल्कुल दोस्तों ऑफिशियली अपडेट आपके लिए। अब मैं यहाँ पर बता देता हूँ किस प्रकार आपका सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है। तो सबसे पहले हम बता देता है सिलेक्शन प्रोसेस के लिए सबसे पहले आपका रिटन टेस्ट होने वाला है। बिल्कुल दोस्तों रिटन टेस्ट होगा और रिटन अगर आप क्वालिफाई करते हो तो आपको सेकंड पेपर और देना होता है जो डिस्क्रिप डिस्क्रिप्टिव होता है, जिसमें आपको ऐसे या एप्लीकेशन लिखनी होती है। बिल्कुल दोस्तों ये केवल क्वालिफाई नेचर के आधार पर होता है। जो सेकंड पेपर होता है डिस्क्रिप्टिव, फर्स्ट पेपर के हिसाब से ही फाइनल मेरिट लिस्ट बनती है और अलग अलग राज्यों की अलग अलग कट ऑफ रहती है। बिल्कुल क्योंकि वैकेंसी भी डिस्ट्रीब्यूट होने लगी है तो ऐसे में कई राज्य ऐसे हैं जहां पर कट ऑफ लगभग 35 से 40 भी जाती है, तो कुछ राज्य राजस्थान, हरियाणा, यूपी जैसे ऐसे राज्य जहां पर 70 तक भी कट ऑफ जाती है, 70% प्लस भी कट ऑफ रहती है। तो ये अलग अलग स्टेटों की अलग अलग कट ऑफ रहती है। काफ़ी अच्छा रिक्रूटमेंट है। अगर आप भी SSC MTS recruitment 2021 का इंतजार कर रहे हो तो आपके लिए काफ़ी अच्छा मौका है। बिल्कुल यहाँ पर आपकी एज 18 साल से लेकर 30 साल तक है, आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाओगे। 10वीं पास वाले सभी अभ्यर्थी इसका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। तो बिल्कुल 2 फरवरी के बाद में आपके मतलब फरवरी के फर्स्ट वीक में आपके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होना शुरू हो जाएंगे और फरवरी में आपका नोटिफिकेशन ऑफिशियली तरीके से आने वाला। तो दोस्तों ये थी एक छोटी सी जानकारी। जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हो और आगे आने वाले SSC MTS के साथ में एसएससी के हर प्रकार के रिक्रूटमेंट की अपडेट पाना चाहते हो, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर ले। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।